हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। बॉलीवुड के कई स्टार कपल्स पेरेंट्स बन चुके हैं। ऐसे में अब हर किसी को इंतजार है कि Katrina Kaif कब सुनाएंगी गुड न्यूज। तो चलिए गाइस, अब वक्त आ गया है कैटरीना के घर में भी बच्चे की किलकारी गूंजने का। और यहाँ तक कि पहली बार अब कैटरीना ने अपनी baby planning पर खुलकर बात की है। क्या कुछ कहा है मैडम कैटरीना ने, चलिए गाइज आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले मैं यही कहूंगी, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Gossip Town को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe my channel Gossip Town. Video अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चलिए बैक टू the मुद्दा आते हैं और आपको बता देते हैं कि Katrina Kaif ने ये कहा है अपने दोस्तों को कि वो कब करेंगी बच्चे की प्लानिंग। जैसा कि हम सब जानते हैं कि अब कैटरीना और Vicky Kaushal की शादी को दो साल हो जाएंगे इस साल दिसंबर के महीने में, लेकिन कैटरीना अभी अपनी फिल्म jee le Zara पर काम कर रही है और कैटरीना ने अपने कुछ करीबी दोस्तों को ये कहा है कि जब उनकी ये फिल्म jee le Zara पूरी हो जाएगी तो उसके बाद वो विकी के साथ मिलकर baby plan कर लेंगी। जी हाँ, वो भी माँ बनना चाहती हैं, वो भी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, वो भी अपना एक you know अपने घर में नन्हे मेहमान की एंट्री चाहती हैं। बस उन्हें इंतजार है राइट वक्त का और वो वक्त है jee le Zara की रिलीज का। जैसे ही इस फिल्म का काम पूरा हो जाएगा, फिल्म रिलीज हो जाएगी, कैटरीना कर लेंगी baby plan. जी हाँ, और फिर उनके घर में गूंजेगी बच्चे की किलकारी। कैटरीना एक वक्त में सलमान को डेट कर चुकी है, लेकिन अचानक से कैटरीना ने Vicky Kaushal से शादी करके सबको चौंका दिया था और अब कैटरीना और विकी जल्द ही मम्मी पापा भी बन जाएंगे। और यहाँ तक कि कैटरीना ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि वो कब करने वाली है बच्चे की प्लानिंग। तो please guys keep your fingers crossed. इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए Gossip Town.